अब सुन रहें दिली का कूलिस रेडियो स्टेशन, 107.2 FM, रेडियो नशा, मेरे साथ और मेरे साथ हैं ओथर शिशर वर्मा जिनकी बुक, ब्लाक और वाइट, दे मनी फर्स जेनरेशन, अभी अभी आई है और उसके बारे में बातचीत जारी है शिशर मुझे एक चीज और समझने हैं आपसे, कि आपके बुक में जान, या मैंगो, या 5% इंप्लोईज, ये जो मेंशन किये गए हैं, इसको मैं थोड़ा सा और डीटेल में समझना चाहरा था जीके ये कोई भी जो कंपनी चलती है ना, या कोई भी चीज सल्चीज रखे है ते क्रिकेट ते हैं, इसको मैं इंप्लोईज, या महिन इंप्लोईज हैं, इंप्लोईज तो जो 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 या मिन दॉड़ता हैं, इंको death anducc biz इस बिचारे इतने शांत हैं कि इनको ढूनना पड़ता है, अगर CEO या MD अगर इसको नहीं पहचानता है, तो ये कहीं नहीं चुप जाते हैं, नहीं देख पाते हैं, और कहीं चले जाते हैं, मैं कहता हूँ कम्पनी को दोडाना है, तो इन 15-20 लोग का काम का जो ढूनने काम है वो MD, CMD या CEO का होना चाहिए, ताकि इस कम्पनी का आगी जा सके, ये बेसिकली करते हैं, ये तीन चीज़ इनकी मेन होती है, एक है productivity, एक है profitability, और ultimately अगर तो आप बोलो, तो कम्पनी का revenue model के सबसे बड़े सरवाई ये होते हैं शुशर आपके book में आपने ये भी mention किया है कि लोगों को प्रभावित कैसे किया जाए, influence कैसे किया जाए, वो बताइए ज़रा सब्जेक्ट में अजर उसका पकड़ है, अजर उसकी knowledge है, उसका skill है, तो लोग उसको भी value करते हैं और उसको इसे influence हो जाते हैं बाकी चार और कौन सी categories हैं जिनसे लोग influence होते हैं उसके बारे में बात करेंगे बस थोड़ी सी देर में स्टेए टून क्योंकि ये है दिल्ली का coolest radio station 107.2 FM रेडियो नशा फिर वही दीवानगी